शॉर्टकट मेथड्स सस्टेनेबल नहीं होते। मतलब लॉन्ग टर्म में आप जो वेट लॉस मेथड को कंटिन्यू नहीं कर सकते, उसकी तरफ कभी भी कतई अट्रैक्ट ना हो। वेट लॉस जर्नी में काफ़ी स्ट्रगल्स होती हैं, लेकिन वेट लॉस के बाद भी कुछ अनअवॉइडेबल स्ट्रगल्स होती हैं, जैसे कि loose skin. मैंने 45 प्लस किलोज वेट कम करते हुए अपनी बॉडी को कैसे टोन किया है, आज की वीडियो में मैं आपसे इसी बारे में बात करूंगा। अगर आपने आ, मेरी बॉडी शेमिंग वाली वीडियो देखी हो तो आपको ये पता चल गया होगा कि कैसे मेरे फ्रेंड्स और कॉलीग्स ने ये मानने से कतई बिल्कुल ही इनकार कर दिया था कि आ, मैंने वेट नेचुरल तरीके से लूज़ किया है। बहुत सारे लोग यही बोलते थे कि तूने सर्जरी करवाई है, इतना वेट लॉस इतने कम पीरियड के अंदर पॉसिबल नहीं है, बॉडी लटक जाएगी। वो अपनी जगह बिल्कुल सही थे, ऑल्दो ये बोलकर किसी भी तरीके से बॉडी शेमिंग को वैलिडेट मैं नहीं कर रहा, लेकिन ज़्यादातर लोग यही समझते हैं कि बिना सर्जरी के इतना वेट कम करना पॉसिबल नहीं है, ऊपर से बॉडी को टोन रखना तो और भी ज़्यादा मुश्किल है। वेल, जैसे कि मैंने अपने यूट्यूब चैनल पर अपनी एंटायर वेट लॉस जर्नी को मैं जैसे डॉक्यूमेंट कर रहा हूँ, मैंने ये काफ़ी बार बताया है कि मैंने कैलोरी डेफिसिट डाइट के साथ साथ रेगुलर एक्सरसाइजेज भी करी हैं, और यही सबसे बड़ा रीज़न है कि मैंने बॉडी को मैं बॉडी को टोन भी कर पाया हूँ और स्किन सैगिंग को बहुत ही मिनिमल अब तक मैंने कोशिश करके रखा है, क्योंकि मेरी एक्सरसाइजेज उसके हिसाब से चेंज होती गई हैं। तो पहले क्विकली वो सारे फैक्टर्स मैं आपको बता देता हूँ मुझे जिसमें बॉडी टोनिंग के बाद वन बाय वन हेल्प मिली, और मैं वन बाय वन इसको डिटेल में समझाऊंगा। Point number one, lose weight slowly. Point number two, body toning exercises plus weight training. Point number three, muscle building exercises. Point number one, lose weight slowly. ऐसा करने से स्किन को रिट्रैक्ट करने का टाइम मिलता है। बहुत बार जो लोग बेरियाट्रिक सर्जरी करवाते हैं उनके पास बॉडी लिफ्ट सर्जरी करवाने के अलावा कोई ऑप्शन ही नहीं बचता। Bariatric surgery massive weight loss में तो हेल्प करती है, पर उसके बाद जो स्किन लटक जाती है उसको एड्रेस नहीं कर सकती। इसीलिए कुछ टाइम बाद ही प्लास्टिक सर्जरी की हेल्प ज़रूर ज़रूरी पड़ जाती है। फैट डाइट से भी दूर रहें और हमेशा याद रखें कि शॉर्टकट मेथड्स सस्टेनेबल नहीं होते हैं। मतलब लॉन्ग टर्म में आप जिस भी वेट लॉस मेथड को कंटिन्यू नहीं कर सकते उसकी तरफ कभी भी अट्रैक्ट ना हो तो ही अच्छा है। Point number two, body toning exercises या वेट लिफ्टिंग।
बहुत सारे लोग ये पूछते हैं कि जब वेट लॉस करना हो तो कौन सी एक्सरसाइजेस करनी है। द आंसर इज वो एक्सरसाइजेस जो मसल बिल्डिंग में भी हेल्प करती हूँ। धीरे धीरे स्टार्ट करें, इजी एक्सरसाइजेस से स्टार्ट करें और पॉसिबल हो तो फिटनेस ट्रेनर की हेल्प लें सो दैट वो आपको सही तरीके से वेट लॉस और मसल टोनिंग करने में आपको प्रॉपर तरीके से गाइड करे। फिटनेस ट्रेनर के साथ एक्सरसाइज करने से इंजरीज के चांसेस काफ़ी कम हो जाते हैं। मैंने कार्डियो इंटरवल से स्टार्ट किया है, जैसे मैं वेट्स भी उठाता हूँ। आपको एक स्मार्ट मूव करना पड़ेगा जिसके लिए आपको एक राइट डाइट भी चाहिए, एक राइट फिटनेस एक्सपर्ट भी चाहिए और एक कॉम्बिनेशन ऑफ फिटनेस की ट्रेनिंग जो आपको है वो एक कॉम्बिनेशन आपको बनाना बहुत ज़रूरी है। मैं आज की डेट में कंपाउंड ट्रेन करता हूँ, लेकिन मैं H I T interval cardio के अंदर इंटरवल प्लस वेट ट्रेनिंग का कॉम्बिनेशन करता हूं ताकि जहां पर बॉडी मसल्स को टोन होना है वहां पर बॉडी मसल्स टोन हो, जहां पर मुझे बेसिकली बॉडी को लीन करना है वहां पर मेरे को बेसिकली बॉडी को लीन करने में बहुत ज़्यादा मदद मिले। Point number three, muscle building foods. सबसे पहले तो आता है कि प्रोटीन, जिस पे मैं एक वीडियो बना चुका हूं, आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस लिंक को देख सकते हैं। लीन मीट, एग्स और फिश प्रोटीन के अच्छे सोर्सेज हैं, लेकिन जो लोग मेरे से वेजिटेरियन के ऑप्शंस पूछते हैं उनके लिए क्या ऑप्शंस हैं। वन, पनीर, जिसको आप काफ़ी अलग अलग तरीके से कंज्यूम कर सकते हैं। नंबर टू, सोया, आ, मेरा एक सेकंड फेवरेट आइटम है आ, जिसको मैं बहुत ज़्यादा तरीके से अलग अलग तरीके से कंज्यूम करता हूँ। नंबर थ्री, बीन्स, जैसे कि राजमा और चिक पीस यानी काबुली चना, जिसके आप चाट बना सकते हैं, अलग अलग तरीके से इसको भी कंज्यूम कर सकते हैं। मैंने whey protein which is milk protein भी काफ़ी कंज्यूम किया है। uh, आप अपनी प्रोटीन रिक्वायरमेंट को पूरी नेचुरली पूरी तरीके से ख़त्म मतलब अचीव नहीं कर सकते, जिसके लिए एक टाइम ऐसा आएगा जहाँ पर आपको एक्सटर्नल वे प्रोटीन पाउडर की ज़रूरत पड़ेगी, जो काफ़ी हद तक इस टाइम पर मैं कंज्यूम कर रहा हूँ। मैं कभी-कभी एग्स भी खा लेता हूँ, जो कि मैंने अपने फिटनेस ट्रेनर की एडवाइस पर शुरू किया है। मैं ज़्यादा एग्स का शौकीन नहीं हूँ, पर अब मैंने कंज्यूम करना काफ़ी हद तक शुरू कर दिया है। बोनस बोनस TIPS ये हैं कि मैंने अपने डॉक्टर फ्रेंड से काफ़ी कुछ सीखा है। अगर आपको ना पता हो तो मैं आपको फिर से रिमाइंड कर देता हूँ कि मैं एक हेल्थ केयर टेक्नोलॉजी कंसल्टेंट हूँ, जहाँ पर मैं बहुत सारे डर्मैट्स, प्लास्टिक सर्जन्स के साथ काम करता हूँ। पहला टिप यह है कि स्मोक मत करें, क्योंकि उससे प्री मैच्योर एजिंग हो सकती है और एजिंग होगी तो स्किन लटक जाएगी। नंबर टू, डेली सनस्क्रीन लगाएं सो दैट आप अपने स्किन डैमेज और प्री मैच्योर एजिंग को अवॉइड करें या मिनिमाइज करें। नंबर थ्री, कोलाजन सप्लीमेंट्स, पर वो आप अपनी डॉक्टर की एडवाइस से ही लें। कोलाजन एक प्रोटीन है जो हमारी बॉडी स्ट्रक्चर को बहुत ज़्यादा, काफ़ी इंपॉर्टेंट पार्ट है अपनी बॉडी स्ट्रक्चर को बहुत ज़्यादा टोन करने के पर्पज से।
अच्छे कोलेजन सप्लीमेंट्स लेने से एजिंग भी रुकती है, नेचुरल कोलेजन प्रोडक्शन जो हमारा ओवर अ पीरियड टाइम कम हो जाता है वो बढ़ जाता है, जिससे स्किन एंड हेयर में काफ़ी ज़्यादा मुनाफे मिलते हैं। नंबर फोर, स्क्रीम्स जो स्किन tightening प्रॉमिस करती हैं उनसे बिल्कुल दूर रहें, वो कभी वर्क नहीं करेंगी। नंबर फाइव और लास्ट, अपने न्यूट्रिशनिस्ट और फिटनेस ट्रेनर्स या जनरल फिजिशियन की हेल्प से Body Composition Analysis ज़रूर करें। मैं इस पे पहले भी एक वीडियो बना चुका हूं जो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में फिर से मैं डाल दूंगा। Body Composition Analysis करनी क्यों ज़रूरी है, इससे आपको पता चलता है कि बॉडी में कितना फैट परसेंटेज रहता है, कितना वाटर रिटेंशन है, ताकि आपको इसके बेनिफिट्स टाइम एंड अगेन मिलते रहें। अगर आपने पंद्रह दिन कसरत करी तो पंद्रह दिन कसरत करने के बाद उस एक्सरसाइज और उस डाइट से आपकी बॉडी कहाँ जा रही है वो आपको Body Composition Analysis से ही पता चलेगा। और इसके अंदर एक चीज़ याद रखिएगा, जिस वेइंग मशीन से आप बॉडी कॉम्पोजिशन की एनालिसिस कर रहे हैं, आप रिपीटेडली कोशिश करके सेम वेइंग मशीन को ही यूज़ कीजिए, नहीं तो उन्नीस बीस का फ़र्क महसूस होना आपको शुरू हो जाएगा अगर आपकी वेइंग मशीन्स बार बार चेंज होती रहें। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो आपको याद है ना, हर बार याद दिलाने की ज़रूरत तो नहीं है ना, इसको प्लीज़ लाइक कीजिए और आप कमेंट सेक्शन में ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस पूछिए ताकि मैं इस पर जवाब दे पाऊँ। और आप मुझे मोटिवेट करेंगे अगर आप इस वीडियो को सही लोगों के साथ, स्पेशली फैमिली और फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। अब तक अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन पे भी प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो बनाऊँ टाइम एंड अगेन आपको फर्स्ट नोटिफिकेशन मिलती रहे। Thank you. मैं फिर से आऊँगा एक नए वीडियो के साथ। बाय नाउ, शुक्रिया।